अब जैसा कि हम लोग जानते हैं कि जो लाइट है वो एक इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव है, लेकिन ये जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव की थ्योरी है ये किस तरह से डेवलप हुई, कहाँ से डेवलप हुई, इसको समझने के लिए हमें देखना होगा एम्पियर्स लॉ और एम्पियर मैक्सवेल लॉ को। एम्पियर्स लॉ ये है जो कि हम लोग मैग्नेटिक फील्ड फाइंड करने के लिए यूज़ किया करते थे, ठीक। मैक्सवेल ने उसमें थोड़ा करेक्शन किया। करेक्शन क्या किया, देखेंगे कि जो इक्वेशन यहाँ पर है वही इक्वेशन यहाँ भी है, लेकिन एक एक्स्ट्रा टर्म आ गया है, है ना, ये एक्स्ट्रा टर्म आ गया है। तो इसमें जैसा कि हम लोग लेते हैं कंडक्शन करंट, और इसमें इसने क्या लिया, एक यहाँ पर ये जो है ये भी करंट के डायमेंशन के बराबर होगा इसका डायमेंशन। इसको मैक्सवेल ने कहा कि ये डिस्प्लेसमेंट करंट है। डिस्प्लेसमेंट करंट कहाँ से आता है, है ना, डिस्प्लेसमेंट करंट कहाँ से आता है, इसको समझने के लिए हमें यह समझना होगा कि देखेंगे यहाँ पर ये फ्लक्स लिखा है, इलेक्ट्रिक फ्लक्स, तो rate of change of electric flux है ये वाला टर्म, और ये एप्सिलॉन not. मतलब ये है कि अगर इलेक्ट्रिक फ्लक्स वेरी कर रहा होगा तो ये डिस्प्लेसमेंट करंट आएगा, अगर इलेक्ट्रिक फ्लक्स वेरी नहीं करेगा, इलेक्ट्रिक फ्लक्स कांस्टेंट रहेगा, तो उस केस में डिस्प्लेसमेंट करंट हो जाएगा जीरो, है ना। तो ये जो डिस्प्लेसमेंट करंट है इसके बारे में थोड़ा सा डिटेल में समझते हैं, है ना। जैसे कि देख सकते हैं कि ये एक पैरेलल प्लेट कैपेसिटर है जिसके दो प्लेट्स हैं, है ना। इसको एक कंडक्टिंग वायर से यानी बैटरी से जोड़ दिया गया है, तो इसमें कुछ करंट फ्लो कर रहा है, कंडक्शन करंट, इसको हम लोग कहते हैं IC करंट फ्लो कर रहा है। तो धीरे धीरे इस प्लेट पर चार्ज बढ़ता जाएगा। अब देखेंगे कि अगर मैं एक यहाँ पर पॉइंट लेता हूँ तो इस पॉइंट पर कोई मैग्नेटिक फील्ड आएगा B, और उसको मैं यहाँ पर एक एम्पेरियन सर्कुलर लूप लेकर के फाइंड कर सकता हूँ ये वाला फॉर्मूला से, है ना। लेकिन ये देखा गया कि इस पैरेलल प्लेट्स के, ये जो पैरेलल प्लेट कैपेसिटर है इसके बीच में भी यहाँ पर मैग्नेटिक फील्ड आ रहा है, है ना। यहाँ पर मैग्नेटिक फील्ड तो आ रहा है, लेकिन कैसे आ रहा है? अगर मैं यहाँ पर एक एम्पेरियन लूप लेता हूँ सर्कुलर, ठीक है, तो मैं B dot dl लिख सकता हूँ, और देखेंगे कि म्यू नॉट IC तो जीरो है, यहाँ पर कंडक्शन करंट है ही नहीं, यहाँ तो बिल्कुल वैक्यूम है, वैक्यूम है या कोई मीडियम भी हो, करंट तो यहाँ फ्लो नहीं कर रहा, तो IC zero होते मैग्नेटिक फील्ड तो जीरो हो जाना चाहिए, है ना। तो यहाँ पर थोड़ा सा कंट्राडिक्शन आ गया। तब मैक्सवेल ने इस इक्वेशन में करेक्शन किया कि यहाँ भी कोई ना कोई करंट फ्लो कर रहा है जिसकी वजह से ये मैग्नेटिक फील्ड आ रहा है। तो उसने उसके बारे में एक्सप्लेन किया, जैसे कि आप देख सकते हैं कि ये जो सर्कुलर लूप है, है ना, ये जो सर्कुलर लूप है इसको मान लेता हूँ कोई ऐसा सरफेस है, है ना, ये सरफेस है और प्लेट पर कोई चार्ज है प्लस क्यू माइनस क्यू, तो यहाँ पर इलेक्ट्रिक फील्ड भी आएगा, है ना। और चूंकि यहाँ पर करंट फ्लो कर रहा है, ये कंडक्शन करंट फ्लो कर रहा है, इसका मतलब चार्ज धीरे धीरे यहाँ बढ़ रहा होगा। चार्ज बढ़ेगा तो यहाँ पर इलेक्ट्रिक फील्ड भी बढ़ेगा। ये जो इलेक्ट्रिक फील्ड है इसको हम लोग लिखते हैं कैपेसिटर, पैरेलल प्लेट कैपेसिटर के केस में Q by epsilon naught A। तो जैसे जैसे ये कंडक्शन करंट फ्लो करता रहेगा ये चार्ज बढ़ता रहेगा, चार्ज बढ़ता रहेगा तो इलेक्ट्रिक फील्ड भी बढ़ता रहेगा, है ना। तो इलेक्ट्रिक फील्ड यहाँ पर चेंज हो रहा है। मैं कहूँ कि E into A ये होता है इलेक्ट्रिक फ्लक्स, है ना, ये इलेक्ट्रिक फ्लक्स होता है, इसको लिखा जा सकता है Q by epsilon not. मतलब ये जो सरफेस है इस सरफेस का एरिया भी प्लेट के पैरेलल बराबर लिया हमने, तो यहाँ से जो फ्लक्स होगा इस सर्कुलर सरफेस से वो आएगा Q by epsilon not. अगर मैं इसको डिफरेंशिएट करूं d phi E by d t, तो ये हो जाएगा 1 by epsilon naught d Q by d t। तो देख सकते हैं कि d Q by d t जो है ये तो करंट होता है, है ना। तो अगर ये जो d Q by d t है इसी को हम लोग कहते हैं डिस्प्लेसमेंट करंट। तो डिस्प्लेसमेंट करंट की जो वैल्यू आएगी वो आएगा epsilon naught d phi E by d t, है ना। तो अब चूंकि एक डिस्प्लेसमेंट करंट के बारे में हमें पता है तो इस चीज को एक्सप्लेन कर सकते हैं कि यहाँ पर मैग्नेटिक फील्ड क्यों आया। यहाँ पर जैसे यहाँ पर मैग्नेटिक फील्ड निकालना हो तो यहाँ पर कोई डिस्प्लेसमेंट करंट नहीं है, इलेक्ट्रिक फील्ड नहीं है इधर, वो वेरी नहीं कर रहा। तो यहाँ पर मैग्नेटिक फील्ड निकालना हो तो सिर्फ इससे काम चल जाएगा, लेकिन यहाँ पर मैग्नेटिक फील्ड निकालना हो तो इसको यूज करना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पर कंडक्शन करंट है नहीं, ये वाला पोर्शन जीरो हो जाएगा, ये वाला जो पार्ट है डिस्प्लेसमेंट करंट, इसके कारण से ये मैग्नेटिक फील्ड आएगा। और जबकि यहाँ पर निकालना हो तो इसको जीरो करना पड़ेगा, ये वाला रहेगा, मतलब आईसी के कारण से मैग्नेटिक फील्ड आएगा यहाँ पर, है ना। तो अब जो है चूंकि इस चीज को एक्सप्लेन कर पा रहे हैं हम लोग, तो इससे ये कंक्लूजन निकलता है। कंक्लूजन ये निकलता है कि अगर इलेक्ट्रिक फील्ड कहीं पर वेरी कर रहा हो तो इलेक्ट्रिक फील्ड के वेरी करने से एक डिस्प्लेसमेंट करंट आता है, और डिस्प्लेसमेंट करंट आता है तो एक मैग्नेटिक फील्ड भी प्रोड्यूस होता है, जैसे यहाँ पर हुआ।
है ना। तो हमने क्या सीखा कि अगर किसी पॉइंट पर इलेक्ट्रिक फील्ड वेरी कर रहा हो तो वो मैग्नेटिक फील्ड को इंड्यूस कराता है। हमने इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन चैप्टर में पढ़ा था कि अगर किसी पॉइंट पर मैग्नेटिक फील्ड वेरी कर रहा हो तो वो इलेक्ट्रिक फील्ड को इंड्यूस करता है, है ना। यानी अगर किसी जगह पर इलेक्ट्रिक फील्ड और मैग्नेटिक फील्ड दोनों हो, दोनों वेरी कर रहे हों, तो वो एक दूसरे को रीजनरेट कर सकते हैं। एक इलेक्ट्रिक फील्ड वेरी कर रहा होगा तो मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस करता रहेगा, और मैग्नेटिक फील्ड वेरी कर रहा होगा तो इलेक्ट्रिक फील्ड प्रोड्यूस करता रहेगा। यही जो है मेन रीजन है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव का। देखेंगे मैंने यहाँ पर एक फिगर बनाया है, है ना। तो एक्चुअली में इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव जो है वो जो है किसी एक्सेलरेटिंग चार्ज के कारण से प्रोड्यूस होता है। मैग्नेटिक फील्ड मैंने बताया था कि स्टेशनरी चार्ज जो है इलेक्ट्रिक फील्ड प्रोड्यूस करता है और यूनिफॉर्म वेलोसिटी से मूव करता हुआ चार्ज इलेक्ट्रिक फील्ड और मैग्नेटिक फील्ड दोनों प्रोड्यूस करता है। जबकि कोई एक्सेलरेटिंग चार्ज हो वो इलेक्ट्रिक फील्ड भी प्रोड्यूस करता है, मैग्नेटिक फील्ड भी प्रोड्यूस करता है और साथ में एनर्जी भी रेडिएट करता है। ठीक, तो अगर एक्सेलरेटिंग चार्ज हो, जैसे कोई चार्ज ऑसिलेट कर रहा हो किसी पीरियड के साथ में, है ना, तो वो एक्सेलरेटिंग माना जाएगा। अगर चार्ज सिंपल हार्मोनिक motion कर रहा हो तो वो एक्सेलरेटेड चार्ज माना जाएगा, है ना। तो एक्सेलरेटेड चार्ज है तो वो इलेक्ट्रिक फील्ड और मैग्नेटिक फील्ड दोनों प्रोड्यूस करता है, साथ में एनर्जी रेडिएट करता है। एनर्जी रेडिएट करने का मतलब कहीं ना कहीं वो बार बार एनर्जी भेज रहा होगा, ठीक है। तो एक्चुअली में इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव जो है वो एक्सेलरेटिंग चार्ज से जो है वो जनरेट होता है। अब एक बार जनरेट हो गया तो आगे इलेक्ट्रिक फील्ड मैग्नेटिक फील्ड दोनों आ गए। अब वो चूंकि वेरी कर रहे हैं तो वो एक दूसरे को रीजनरेट करते रहेंगे और आगे जो है वो वेव जो है वो बढ़ता रहता है, वो एनर्जी बढ़ती रहती है, है ना। तो जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पर मैंने फिगर बनाया है, ये XZ plane है। XZ plane में कुछ इस तरह से ये वाइब्रेशन हो रहा है। ये वाइब्रेशन मैंने दिखाया है इलेक्ट्रिक फील्ड का, है ना। ये हो गया इलेक्ट्रिक फील्ड का वाइब्रेशन XZ plane में। उसी तरह से ये देखेंगे कि एक YZ plane में भी मैंने एक वेव जैसे दिखाया है, ये YZ plane में है और ये बताता है मैग्नेटिक फील्ड को, है ना। तो जिस तरह से मैंने बताया कि किसी भी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव में ये इलेक्ट्रिक फील्ड और मैग्नेटिक फील्ड दोनों जो है एक दूसरे को रीजनरेट करते रहते हैं, है ना, और इस तरह से वेव जो है आगे बढ़ता रहता है। तो ये जो इलेक्ट्रिक फील्ड और मैग्नेटिक फील्ड है ये हमेशा इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव में म्यूचुअली परपेंडिकुलर प्लेन में वाइब्रेट करते हैं, है ना। Electric field and magnetic field Vibrate sinusoidally in two mutually perpendicular planes, है ना। तो यहां पर अगर मैं इक्वेशन लिखूं इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव का, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव जो है एक्स जेड प्लेन में वाइब्रेट कर रहा है, इसलिए मैं ई एक्स लिख रहा हूं, E naught sine omega t minus k z, है ना। इसको ऐसे लिख सकते हैं। उसी तरह से जो मैग्नेटिक फील्ड है, मैग्नेटिक फील्ड वाई डायरेक्शन में या वाई जेड प्लेन वाइब्रेट कर रहा है, तो इसका इक्वेशन लिखेंगे B naught sine omega t minus k z, where हमें पता है कि जो वेलोसिटी होती है किसी भी वेव का उसको निकालते हैं ओमेगा बाई के से, है ना, where omega by k is equal to c। C क्या होता है? कहते हैं स्पीड ऑफ लाइट, और ये इसकी वैल्यू जो है मैक्सवेल ने फाइंड किया, तो ये इसकी जो वैल्यू आता है 1 by under root mu naught epsilon naught in vacuum। इसकी वैल्यू जो है एग्जैक्टली आती है 3 into 10 to the power 8 metre per second, है ना। जो एक्सपेरिमेंट करके मेजर किया गया उसकी वैल्यू के बराबर ये आ रहा था, है ना। तो इससे कंफर्म हो गया कि जो लाइट है वो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव है, है ना। अब ये हो गया। हमें पता है कि जो ओमेगा होता है इसको लिख सकते हैं 2 पाई इंटू फ्रिक्वेंसी, और जो k है इसको लिख सकते हैं 2 pi by lambda, where nu and lambda are frequency and wavelength of electromagnetic wave। ठीक है, तो ये तो वैक्यूम में हो गया। अगर कोई मीडियम आ जाए तो वहां भी हम लोग लिख सकते हैं C is equal to 1 by under root Mu into epsilon. Vacuum में जो मैग्नेटिक परमिएबिलिटी होता है वो म्यू नॉट होता है और इलेक्ट्रिक परमिटिविटी होता है वो एप्सिलॉन not होता है। जब किसी मीडियम में जाएंगे तो ये बदल जाएंगे, है ना। तो यहाँ पर म्यू नॉट के जगह पर उस मीडियम की परमिएबिलिटी यूज करेंगे और एप्सिलॉन not के जगह पर उस मीडियम की परमिटिविटी यूज करेंगे, है ना। In a medium having magnetic permeability is equal to mu and electric permittivity is equal to epsilon, है ना। तो मीडियम में इस तरह से निकाल सकते हैं। जैसा कि हम लोग जानते हैं, हमने एक्चुअली मॉडर्न फिजिक्स में पढ़ा था कि जब कोई फोटोन स्ट्राइक करता है, है ना, जब कोई फोटोन स्ट्राइक करता है तो सरफेस पर फोर्स लगाता है। तो उसी तरह से वेव के केस में भी कहा जाता है कि अगर वेव जो है किसी सरफेस पर जा कर के गिरता है, उसकी कुछ एनर्जी गिरती है, तो वो एक फोर्स लगाता है, है ना। फोर्स लगने का मतलब है कोई ना कोई मोमेंटम ट्रांसफर कर रहा होगा, है ना। वेव जब सरफेस से टकराएगा तो उसमें मोमेंटम ट्रांसफर करेगा। तो ये कह सकते हैं momentum transferred by electromagnetic wave is equal to P is equal to U by C, where U is incident energy on surface in time t। मान लिया कि t time में अगर u energy जो है वेव की गिरती है किसी सरफेस पर, तो मोमेंटम जो ट्रांसफर करेगा वो हो जाएगा u by c, ठीक है। जब कोई वेव किसी सरफेस से टकराता है तो उसमें मोमेंटम ट्रांसफर कर देता है, उसकी वैल्यू अभी हमने देखा कि P is equal to U by C आता है, है ना। वही वेव जब सरफेस से टकराता है तो कुछ फोर्स भी एग्जर्ट करता होगा, उस फोर्स की वैल्यू हम लोग निकाल सकते हैं। तो सबसे पहले मोमेंटम ट्रांसफर का जो फॉर्मूला अभी हमने यहाँ पर लिखा था वो फॉर्मूला मैं लिख देता हूँ, है ना। ये हो गया मोमेंटम ट्रांसफर्ड, ये हो गया energy incident in time interval t divided by speed of light. अगर हमें फोर्स निकालना हो, force exerted by incident इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव, तो फोर्स को लिख सकते हैं rate of change of momentum, ये होना चाहिए, है ना। तो ये देख सकते हैं कि जो P है वो है U by C, तो मैं लिख सकता हूँ 1 by C into du by dt, ऐसे लिखा जा सकता है। अब ये जो du है टोटल एनर्जी और dt मान लिया t है, t time में ये जो एनर्जी है आया है, तो u by t into c, c speed of light हो गया। तो इस तरह से हम लोग फोर्स की वैल्यू निकाल सकते हैं। मैक्सवेल ने इसी वेव का इक्वेशन से एक और रिलेशन डेराइव किया। वो रिलेशन था इलेक्ट्रिक फील्ड और मैग्नेटिक फील्ड का जो स्ट्रेंथ है उसका जो रेशियो होता है वो स्पीड ऑफ लाइट बताता है, है ना। जहां c जो है ये है स्पीड ऑफ लाइट, यहाँ पर E जो है ये कह सकते हैं कि किसी पॉइंट पर इलेक्ट्रिक फील्ड का स्ट्रेंथ है और ये मैग्नेटिक फील्ड का स्ट्रेंथ है, ठीक है। अब जैसा कि हम लोग जानते हैं कि जो वेव है पॉइंट सोर्स से चलता है तो आगे जाने पर उसकी इंटेंसिटी घटती है। इंटेंसिटी घटने का मतलब है कि कहीं ना कहीं एनर्जी घट रही होगी तो उसका इलेक्ट्रिक फील्ड भी घट रहा होगा, है ना। तो किसी पॉइंट पर हमें उसकी इंटेंसिटी पता करने की जरूरत पड़ सकती है। तो इंटेंसिटी निकालने के लिए भी एक फॉर्मूला होता है, उसको मैं बताता हूँ। इंटेंसिटी ऑफ इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव। अब ये जो इंटेंसिटी है एक्चुअली में दोनों जो फील्ड है, यानी कि जो इलेक्ट्रिक फील्ड है मैग्नेटिक फील्ड है, दोनों की वजह से ये इंटेंसिटी होना चाहिए। दोनों की वजह से इंटेंसिटी ऐड करेंगे तब जो है जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव की नेट इंटेंसिटी आएगी। तो इंटेंसिटी लिखेंगे इलेक्ट्रिक फील्ड के कारण से और फिर मैग्नेटिक फील्ड के कारण से, दोनों कारण से इंटेंसिटी लिखेंगे, है ना। अब इसमें अगर मुझे लिखना हो IE मतलब intensity due to electric field, तो इसको लिखेंगे जो एनर्जी डेंसिटी होता है half epsilon naught E square. E के जगह पर यहाँ पर ERMS लेते हैं क्योंकि जो इलेक्ट्रिक फील्ड है यहाँ पर टाइम के साथ में वेरी कर। आप देख सकते हैं इक्वेशन, ये जो इक्वेशन है इसमें इलेक्ट्रिक फील्ड टाइम के साथ में वेरी कर रहा है, इसलिए इलेक्ट्रिक फील्ड का इंस्टेंटेनियस वैल्यू नहीं लेकर के हम लोग RMS value लेते हैं इसका। तो RMS value लिया, ये होता है एनर्जी डेंसिटी। एनर्जी डेंसिटी में स्पीड ऑफ लाइट से मल्टीप्लाई कर देने से ये इंटेंसिटी बताता है। कैसे बताता है आप समझ सकते हैं, है ना। जब हम लोग इलेक्ट्रिक फील्ड पढ़ रहे थे इलेक्ट्रोस्टैटिक्स चैप्टर में, तो हमने कहा था कि स्पेस में जहाँ जहाँ पर इलेक्ट्रिक फील्ड होता है वहाँ पर एनर्जी स्टोर होती है। उसके लिए हमने एनर्जी डेंसिटी डिफाइन किया था। एनर्जी डेंसिटी का सिंपल सा मतलब था energy stored per unit volume. तो ये एनर्जी डेंसिटी है, अगर इसमें एरिया इंटू लेंथ जो कि वॉल्यूम होता है, एनर्जी डेंसिटी इंटू वॉल्यूम करेंगे तो ये टोटल एनर्जी बताएगा, है ना। तो ये total energy per unit area per unit time, ये इंटेंसिटी होता है, है ना। इंटेंसिटी का मतलब होता है energy incident per unit area per unit time. तो ये हो गया total energy incident per unit area per unit time. तो इसमें एरिया और एरिया कैंसिल हो गया, तो देखेंगे कि ये हो गया एनर्जी डेंसिटी U, और ये रह गया, और L और T रह गए, L by T। L मतलब कि एक तरह से कह सकते हैं डिस्टेंस और ये by time. Distance by time interval क्या बताएगा, वेलोसिटी बताएगा। तो वेलोसिटी जो है यहाँ पर c है, मतलब कि एनर्जी डेंसिटी और स्पीड ऑफ लाइट से मल्टीप्लाई करेंगे तो इंटेंसिटी बताएगा। तो वही यहाँ पर मैंने लिखा है। तो ये जो इंटेंसिटी आया इलेक्ट्रिक फील्ड की वजह से आया। उसी तरह से मैग्नेटिक फील्ड की वजह से अगर हम लोग इंटेंसिटी लिखेंगे, है ना, तो ये आ जाएगा मैग्नेटिक एनर्जी डेंसिटी जो होता है B square by 2 mu naught into C, है ना, ऐसा होता है। यहाँ भी हम लोग इंस्टेंटेनियस वैल्यू नहीं लेंगे मैग्नेटिक फील्ड का, बल्कि RMS value लेंगे। तो ये एनर्जी डेंसिटी इंटू सी करेंगे तो ये इंटेंसिटी बताएगा ड्यू टू मैग्नेटिक फील्ड। अब अगर नेट इंटेंसिटी निकालना हो वेव का तो इन दोनों इंटेंसिटी को ऐड करेंगे, इसको और इसको, है ना। तो ये हो जाएगा, यहाँ से लिखा जा सकता है half epsilon naught E RMS का square into C plus B RMS का square by 2 mu naught into C। ये आ गया नेट इंटेंसिटी। ये जो दोनों इंटेंसिटी है ये हमेशा इक्वल माना जाता है। मतलब ये कह सकते हैं कि इलेक्ट्रिक फील्ड के कारण से जो इंटेंसिटी है उतना ही मैग्नेटिक फील्ड के कारण से इंटेंसिटी आएगा, है ना। जहां पर ERMS electric field का RMS value है, BRMS magnetic field का RMS value है, ठीक। अभी जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव होते हैं ये कई टाइप के हो सकते हैं, है ना। तो जितने भी तरह के इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव हो सकते हैं उसको मैंने यहाँ पर एक टेबल में अरेंज किया है। आप देखेंगे यहाँ पर लिखा है टाइप, मतलब टाइप ऑफ इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स, जैसे radio wave, microwave, infrared, visible light, सारे होते हैं।
इस कॉलम में रखा है हमने जितने भी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स हैं उनका वेवलेंथ का रेंज बताया है। यहाँ पर बताया है इस कॉलम में उनका प्रोडक्शन का तरीका, किस तरह से प्रोड्यूस होते हैं, कहाँ पर प्रोड्यूस होते हैं, ठीक। और इस कॉलम में बताया कि उनका डिटेक्शन कैसे होगा, कैसे डिटेक्ट किया जाता है किसी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव को। जैसे पहला देखेंगे रेडियो वेव है, है ना। रेडियो वेव का जो वेवलेंथ है वो सबसे बड़ा होता है, है ना। ये होता है 0.1 मीटर से भी बड़ा। इसका प्रोडक्शन कैसे होता है? Rapid acceleration and deceleration of electrons in aerials. जैसे ब्रॉडकास्ट स्टेशन होते हैं वहां पर एरियल्स होते हैं, है ना। तो एरियल्स के अंदर जो इलेक्ट्रॉन्स हैं उनका एक्सेलरेशन डी एक्सेलरेशन की वजह से ये रेडियो वेव जनरेट होते हैं, प्रोड्यूस होते हैं। इनका डिटेक्शन कहाँ होता है? ये होता है एट रिसीवर एरियल। जैसे रेडियो होता है तो उसमें भी एरियल लगा होता है, तो वो क्या करता है, रेडियो वेव को वो डिटेक्ट करता है। डिटेक्ट करने के बाद रेडियो में भेजता है, जिससे एक रेडियो अपना बजता है, है ना। दूसरे टाइप का इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव होता है जिसको हम लोग कहते हैं माइक्रोवेव। इसका जो वेवलेंथ है ये होता है 1 मिलीमीटर से 0.1 मीटर तक, मतलब रेडियो वेव से कम वेवलेंथ होता है। रेडियो वेव का वेवलेंथ 0.1 से बड़ा होता है, इसका 0.1 से छोटा 1 मिलीमीटर तक होता है, है ना। इसका जो प्रोडक्शन है वो लिस्ट्रॉन और मैग्नेट्रॉन वाल्व्स के अंदर होता है। इसको जब डिटेक्ट करना हो तो जो पॉइंट कॉन्टैक्ट डायोड्स होते हैं ये डिटेक्ट कर सकते हैं, है ना। फिर तीसरे टाइप का इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव होता है जिसको इंफ्रारेड कहते हैं। इसका वेवलेंथ होता है 7000 एंगस्ट्रम टू 1 मिलीमीटर, मतलब इसका जो वेवलेंथ था उससे भी कम वेवलेंथ होता है इंफ्रारेड का। जहां पर ये खत्म होता है वहां से ये शुरू हो गया, है ना। इसका प्रोडक्शन जो है ये होता है due to vibration of atoms and molecules. इसको डिटेक्ट करना हो ये थर्मोपाइल्स बोलोमीटर होते हैं डिटेक्ट करने के लिए, या फोटोग्राफिक फिल्म से इसको डिटेक्ट किया जा सकता है। और फिर विजिबल लाइट आता है। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव जो है हम लोग कहते हैं कि लाइट इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव है जो हम लोग देख सकते हैं। तो विजिबल लाइट का वेवलेंथ का रेंज होता है 4000 एंगस्ट्रम से 7000 एंगस्ट्रम तक, है ना। ये बिल्कुल जो है एग्जैक्ट वैल्यूज ये नहीं होते, थोड़े से इधर उधर होते हैं, है ना, ये ध्यान रखना है हमें। कोई कहता है कि 3600 एंगस्ट्रम से 7200 एंगस्ट्रम तक भी होता है, तो ये आसपास थोड़ी सी वैल्यू बताई जाती है हमेशा। तो 4000 एंगस्ट्रम से 7000 एंगस्ट्रम तक विजिबल लाइट का वेवलेंथ होता है, है ना। इसका जो प्रोडक्शन है, जैसा कि हमने एटॉमिक स्ट्रक्चर में पढ़ा था, लाइमन सीरीज, बाल्मर सीरीज, कि जब कोई इलेक्ट्रॉन हायर एनर्जी लेवल से लोअर एनर्जी लेवल में आता है तो कुछ इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव रेडिएट करता है जो कि विजिबल रीजन में होते हैं, है ना। यहाँ बताया है when electron jumps from higher energy level to lower energy level.
इसको डिटेक्ट करना हो तो डायरेक्ट हम लोग देख सकते हैं तो the eye, photo cell, photo cell मतलब जैसे सोलर सेल होता है वो डिटेक्ट कर सकता है, और फोटोग्राफिक फिल्म भी इसको डिटेक्ट कर सकता है। इसके बाद आता है अल्ट्रावायलेट लाइट रेज, है ना। तो ये जो है विजिबल रीजन में नहीं होता, इसका वेवलेंथ इससे भी विजिबल लाइट से भी कम होता है, यानी कि 10 एंगस्ट्रम से 4000 एंगस्ट्रम तक। इसके प्रोडक्शन का जो तरीका है या कारण है ये वही वाला है जो कि विजिबल लाइट का था, यानी इलेक्ट्रॉन का जो है डी एक्साइटेशन होता है, हायर एनर्जी लेवल से लोअर एनर्जी लेवल में जाता है तो अल्ट्रावायलेट लाइट रे इमिट करता है, है ना। इसको डिटेक्ट करना हो तो फोटो सेल्स या फोटोग्राफिक फिल्म से किया जा सकता है। उसके बाद आते हैं एक्सरेज। एक्सरेज का जो वेवलेंथ है वो 0.1 एंगस्ट्रम से 10 एंगस्ट्रम तक होता है। इसके बारे में डिटेल में हमने जो मॉडर्न फिजिक्स था उसमें पढ़ा है। इसको एक्सरे ट्यूब के अंदर प्रोड्यूस किया जाता है। इसको डिटेक्ट करना हो तो फोटोग्राफिक फिल्म या आयनाइजेशन चैम्बर के अंदर डिटेक्ट किया जा सकता है। उसके बाद आते हैं गामा रेज। गामा रेज का वेवलेंथ जो है सबसे कम होता है, 0.01 एंगस्ट्रम से भी कम होता है। और गामा रेज के बारे में हमने पढ़ा न्यूक्लियर फिजिक्स में, जहां पर रेडियो एक्टिविटी होती है, यानी अल्फा पार्टिकल का जब इमिशन होता है तो उसमें डाउटर न्यूक्लियस एक्साइटेड स्टेट में चले जाता है। एक्साइटेड स्टेट में जाने के बाद कुछ देर बाद वो डी एक्साइटेड स्टेट में आता है, तो ये गामा रे या गामा फोटोन जो है वहाँ से इमिट होते हैं, है ना। यानी रेडियो एक्टिविटी में या कह सकते हैं कि जो रेडियो एक्टिव डिके होता है उसमें गामा रेज प्रोड्यूस होते हैं। और इसके डिटेक्शन के लिए भी वही फोटोग्राफिक फिल्म या आयनाइजेशन चैम्बर को यूज किया जा सकता है।